जय माता दी। मेरे प्यारे भाइयों, बहनों, माताओं व बंधुओं, Sanskar Ki Baatein चैनल में आपका स्वागत है। बंधुओं, आज नवरात्रि नवा दिन मैं आपको सुना रही हूँ maa sidhidatri ki katha. बंधुओं, नवरात्रि के नौवें दिन माँ के स्वरूप sidhidatri ki Puja की जाती है। बंधुओं, मैं अपनी इस वीडियो में आपको maa sidhidatri ki katha सुनाऊंगी। साथ ही maa sidhidatri का स्वरूप कैसा है, maa sidhidatri ki Puja कैसे करें, माँ सिद्धिदात्री का मंत्र क्या है जिससे माँ प्रसन्न होकर शीघ्र अपने भक्त की झोली खुशियों से भरते। बंधुओं, यदि आपने YouTube channel Sanskar Ki Baatein अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आपको हमारी आने वाली सभी वीडियोस की जानकारी सबसे पहले हो सके। बोलो सिद्धिदात्री माता की जय हो। बंधुओं, अब मैं आपको maa sidhidatri का मंत्र बताने जा रही हूँ। इसे ध्यान से प्रेम पूर्वक सुने ताकि आपकी हर मनोकामना शीघ्र पूरी हो सके। सिद्ध गंधर्व यक्ष स्थैर सुरैरम रैरपि सेवे माना सदा भूयात सिद्धिदा सिद्धिदायिनी। बंधुओं, माँ सिद्धिदात्री का स्वरूप कैसा है? माँ सिद्धिदात्री कमल के आसन पर विराजमान है। इनके हाथों में कमल, शंख, गदा, सुदर्शन चक्र है जो हमें बुरा आचरण छोड़ सत्कर्म का मार्ग दिखाता है। आज के दिन माँ सिद्धिदात्री की आराधना करने से भक्तों को यश, बल व धन की प्राप्ति होती है। माँ सिद्धिदात्री का नौवां स्वरूप हमारे शुभ तत्वों की वृद्धि करते हुए हमें दिव्यता का आभास कराता है। माँ की स्तुति हमारी अंतरात्मा को दिव्य पवित्रता से परिपूर्ण करती है, हमें सत्कर्म करने की प्रेरणा देती है। माँ की शक्ति से हमारे भीतर ऐसी शक्ति का संचार होता है जिससे हम तृष्णा व वासनाओं को नियंत्रित करने में सफल रहते हैं तथा जीवन में संतुष्टि की अनुभूति करते हैं। माँ का दैदीप्यमान स्वरूप हमारी सुषुप्त मानसिक शक्तियों को जागृत करते हुए हम पर नियंत्रण करने की शक्ति व सामर्थ्य प्रदान करता है। आज के दिन माँ दुर्गा के सिद्धिदात्री रूप की उपासना हमारी अनियंत्रित असंतोष, आलस्य, ईर्ष्या, परदोष प्रदर्शन, प्रतिशोध और दुर्भावनाओं व दुर्बलताओं का समूल नाश करते हुए सद्गुणों का विकास करती है। मां सिद्धिदात्री के आशीर्वाद से ही हमारे भीतर लगातार क्रियाशीलता उत्पन्न होती है, जिससे हम कठिन से कठिन मार्ग पर भी सहजता से आगे बढ़ते जाते हैं। माँ दुर्गा की नवों शक्तियों का नाम सिद्धिदात्री है। ये अष्ट सिद्धियां प्रदान करने वाली देवी है। देवी पुराण के अनुसार भगवान शिव ने इन्हीं शक्ति स्वरूपा देवी की उपासना करके सभी शक्तियां प्राप्त की थी, जिसके प्रभाव से शिव का आधा शरीर स्त्री का हो गया था और शिव का यह स्वरूप अर्धनारीश्वर के नाम से प्रसिद्ध हुआ। माँ सिद्धिदात्री सिंह वाहिनी चतुर्भुज सर्वदा प्रसन्न वदना है। देवी sidhidatri ki Puja के लिए नवाहन का प्रसाद, नवरस युक्त भोजन, नौ प्रकार के फल फूल आदि का अर्पण किया जाना है। इस तरह नवरात्र के नौवें दिन मां सिद्धिदात्री की आराधना करने वाले भक्तों को धर्म, अर्थ, काम व मोक्ष की प्राप्ति होती है। सिद्धिदात्री का स्वरूप देवी सरस्वती का भी स्वरूप कहा जाता है, जो श्वेत वस्त्र धारण किए भक्तों को ज्ञान देती है। माँ के चरणों में शरणागत होकर हमें निरंतर नियम निष्ठ रहकर उपासना करनी चाहिए। माँ सिद्धिदात्री का स्मरण, ध्यान, पूजन हमें इस संसार की अमरता का बोध कराते हैं और अमृत पद की ओर ले जाते हैं। पुराणों में बताया गया है कि देवी सिद्धिदात्री के चार हाथ हैं, जिनमें वे शंख, गदा, कमल का फूल और चक्र धारण करती हैं। यह कमल पर विराजमान रहती हैं। इनके गले में सफेद फूलों की माला और माथे पर तेज रहता है। इनका वाहन सिंह है। देवी पुराण और ब्रह्म वैवर्त पुराण में देवी की शक्तियों और महिमाओं का बखान किया गया है। दुर्गा पूजन में इस तिथि को विशेष हवन किया जाता है। यह नौ दुर्गा आराधना का अंतिम दिन होता है। इस दिन माता सिद्धिदात्री के बाद अन्य देवताओं की भी पूजा की जाती है। सर्वप्रथम माता जी की चौकी पर सिद्धिदात्री माँ की तस्वीर या मूर्ति रख इनकी आरती और हवन किया जाता है। हवन करते वक्त सभी देवी देवताओं के नाम से हवि यानी आहुति देनी चाहिए। बाद में mata के नाम से आहुति देनी चाहिए। दुर्गा सप्तशती के सभी श्लोक मंत्र रूप हैं। सप्तशती के सभी श्लोकों के साथ आहुति दी जा सकती है। देवी के बीज मंत्र ओम ह्रीं क्लीं चामुंडाए विच्चे नमो नमः से कम से कम 108 बार आहुति दें। भगवान शंकर और ब्रह्मा जी की पूजन के बाद अंत में इनके नाम से हवि देकर आरती करनी चाहिए। हवन में जो भी प्रसाद चढ़ाया जाता है उसे समस्त लोगों में बांटना चाहिए। जय सिद्धि माँ तू सिद्धि की दाता, तू भक्तों की रक्षक, तू दासों की mata. तेरा नाम लेते ही मिलती है सिद्धि, तेरे नाम से मन की होती है शुद्धि। कठिन काम सिद्ध करती हो तुम, जभी हाथ सेवक के सिर धरती हो तुम। तेरी पूजा में तो ना कोई विधि है, तू जगदम्बे दाती, तू सर्व सिद्धि है। रविवार को तेरा सुमिरन करे जो, तेरी मूर्ति को ही मन में धरे जो। तू सब काज उसके करती है पूरे, कभी काम उसके रहे ना अधूरे। तुम्हारी दया और तुम्हारी यह माया, रखे जिसके सिर पर मैया अपनी छाया। सर्व सिद्धि दाती वह भाग्यशाली, जो है तेरे दर का अम्बे सवाली। हिमाचल है पर्वत जहाँ वास तेरा, महानंदा मंदिर में वास तेरा। मुझे आसरा तुम्हारा ही mata, भक्ति है सवाली तू जिसकी दाता। बोलो सिद्धिदात्री माता की जय हो। राधे राधे, जय श्री कृष्णा। बंधुओं, यदि आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें और शेयर भी जरूर करें। धन्यवाद।